हरियाणा सरकार ने एक पिछले कई वर्षों से मान्यता के लिए धक्के खा रहे प्राइवेट स्कूल संचालकों को बड़ा तोहफा दिया है। स्कूल संचालक मान्यता के लिए लाइन में लगे थे। स्कूल संचालकों की मांग मानते हुए मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने स्कूल स्थापित करने के लिए अब पहले से आधी जमीन तय की है। मुख्यमंत्री ने स्कूल शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। वह अब स्कूल शिक्षा विभाग मंत्रिमंडल से मंजूर करवाएगा। उसके बाद विधानसभा से भी पारित कराया जाएगा। इसी के चलते टोहाना के निजी स्कूल संचालकों ने हरियाणा सरकार का धन्यवाद किया है। वहीं टोहाना में निजी स्कूल संचालकों ने भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सुभाष बराला के निवास पर जाकर उनका भी धन्यवाद किया।
आज बहुत ही खुशी का विषय है। शिक्षा जगत के अंदर एक नया आयाम स्थापित होने जा रहे हैं। हरियाणा प्रदेश की लोकप्रिय सरकार, भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री माननीय मुख्य मनोहर लाल खट्टर जी द्वारा प्राइवेट स्कूलों की जो लगभग सत्रह साल पुरानी एक मांग थी, जो 2003 में लागू हुई थी, उस मांग को हमारे संगठनों, जिसमें फेडरेशन ऑफ प्राइवेट स्कूल संघ और भी सभी साथी संगठन हरियाणा के जितने भी थे, सभी की एक मांग थी कि जो ज़मीन है स्कूल के लिए, उस ज़मीन को, भूमि को कम किया जाए, क्योंकि शहर के अंदर जो स्कूल 2003 या 2007 से पहले बन चुके थे, उन स्कूलों को हम चौड़ाई में नहीं बढ़ा सकते थे, ऊंचा उनको ज़रूर किया जा सकता था। जिसके लिए मुख्यमंत्री जी ने संज्ञान लेते हुए उस जगह को पहले कम किया। इससे पहले पूर्व की सरकार द्वारा भी माननीय मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा द्वारा भी एक रियायत दी गई थी, लेकिन वो अधूरी थी। उससे हरियाणा के केवल 20-30 परसेंट स्कूल ही उनको लाभ हुआ था। लेकिन जो अब मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी ने हमारी मांग को पूरा किया है, वो वास्तव में एक इतिहास है। पूरे हरियाणा के स्कूल अब अच्छी तरह से चल सकेंगे और जो समस्याएं आए दिन स्कूलों के ऊपर रहती थी भूमि के लिए, मान्यता के लिए जो इतनी फाइलें हमारी शिक्षा विभाग में अटकी पड़ी थी, इस नियम के सरलीकरण से मैं मान के चलता हूं कि अब सभी मान्यताएं जल्दी हो जाएंगी। तो सरकार द्वारा जो 2003 में एक नियम लागू हुआ था, जिसको एजुकेशन एक्ट 2003 हम बोलते हैं, उसमें प्राइमरी तक आधा किला और आठवीं तक एक एकड़ और प्लस टू तक दो एकड़ ज़मीन निर्धारित की गई थी। लेकिन 2007 के अंदर जब प्राइवेट स्कूलों द्वारा कांग्रेस सरकार के खिलाफ आंदोलन किया, हम लोग जेलों में गए, उसके बाद हरियाणा सरकार, उस समय की हरियाणा सरकार प्राइवेट स्कूलों के सामने झुकी और उसमें 2003 से पहले के स्कूलों को जगह में छूट दे दी गई थी। लेकिन वो जो छूट दी गई थी वो नाकाफ़ी थी, उससे स्कूल, स्कूलों का भला नहीं हो सकता था। समय समय पर मुख्यमंत्री से हम मिलते रहे। हमारे प्रदेश के और राष्ट्र के अध्यक्ष कुलभूषण शर्मा के नेतृत्व में पूरा स्टेट के और जितने संगठन हैं, सभी ने मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी से एक मांग रखी थी कि जो ज़मीन का सरलीकरण किया जाए। और बड़ी ही खुशी की बात है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने शिक्षा को बचाने के लिए, शिक्षा के क्षेत्र में हरियाणा को और आगे लाने के लिए इस जगह में एक बहुत बड़ा क्रांतिकारी संशोधन किया है। अब जितनी भी जगह हमें ज़रूरत पड़ती थी उसकी 50 प्रतिशत हरियाणा सरकार द्वारा उसमें छूट दे दी गई है। मैं आपको एग्जांपल देकर बताता हूँ, मान लीजिए शहरी स्कूल को पाँचवीं तक जहाँ पहले 500 वर्ग मीटर की ज़रूरत पड़ती थी, अब उसको 250 वर्ग मीटर की ज़रूरत पड़ेगी। और आठवीं के लिए इस तरह 1200 वर्ग मीटर की ज़रूरत थी, इस तरह से 50 परसेंट को छूट कर दिया है। यहीं तक नहीं, मुख्यमंत्री जी ने जो स्कूल नए खोलेंगे या 2007 के बाद खुले हैं, क्योंकि पहले के जो नियम आए थे उसमें केवल 2003 और 7 से पहले के स्कूलों को छूट दी गई थी, लेकिन मुख्यमंत्री जी ने अभी सभी स्कूलों को छूट दी है। इसमें अगर वर्तमान में भी कोई स्कूल खोलेगा, अगर वर्तमान में पहले कोई स्कूल खोलता था प्लस टू तक तो उसे दो एकड़ जगह की जरूरत होती थी और मैट्रिक तक उसे डेढ़ एकड़ की और प्राइमरी तक उसको आधा एकड़ की जरूरत पड़ती थी। लेकिन अब बिल्कुल उलट हो गया है। अब मान के चलिए प्लस टू तक सवा एकड़ ज़मीन की जरूरत है, सॉरी क्षमा चाहूँगा, पौना एकड़ ज़मीन की ही जरूरत पड़ेगी। पैंतीस सौ गज, मात्र पैंतीस सौ गज जगह ही रखी गई है। और तो ये एक बहुत ही सराहनीय कदम है। इसमें सभी स्कूल संगठनों की जो हमने संघर्ष किए थे लंबे समय तक, हमारे संगठन को के सामने सरकार ने उस पर विचार किया, सौहार्दपूर्ण ढंग से सरकार ने इसकी ओर ध्यान दिया। और इसके लिए मैं federation of private school association का प्रदेश महासचिव होने के नाते मुख्यमंत्री जी का बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं। और आज ही, क्योंकि मैं टोहाना से बिलोंग करता हूं, आज ही हम हमारे पूर्व मेरे विधायक और सार्वजनिक उपक्रम ब्यूरो के चेयरमैन माननीय सुभाष बराला जी का को भी हम धन्यवाद करके हैं, क्योंकि इसमें माननीय सुभाष बराला जी क्योंकि पिछले पाँच साल में प्रदेश अध्यक्ष रहे, टोहाना की ओर से, विशेषकर जिला फतेहाबाद की ओर से बहुत सी बहुत बार हमने माननीय सुभाष बराला जी को ज्ञापन दिया था, तो उसमें जगह कम करवाने में बराला साहब की एक भूमिका रही। हम उनका बहुत बहुत आभार प्रकट करते हैं, हरियाणा के मुख्यमंत्री का और समस्त पार्टी का, जिन्होंने प्राइवेट स्कूलों के हित में बात सोची।
तो एक बार फिर
माननीय शिक्षा मंत्री जी का अभी आज ही बयान आया है कि दसवीं और बारहवीं की कक्षाएं सोमवार से अभी खोल दी जाएंगी। उसके बाद नौवीं और ग्यारहवीं क्लास के ऊपर कुछ समय के बाद 21 तारीख से खोली जाएंगी। देखिए, सरकार के जो दिशा निर्देश आते हैं, गाइडलाइन आती है, हम उसमें कोऑपरेट करेंगे और स्कूल जरूर खोलेंगे।
जैसा कि बलदेव जी ने बताया कि अभी हरियाणा सरकार ने जो स्कूलों की मान्यता को लेकर जो पुराने नियम लागू किए हैं, उसमें 50 परसेंट तक ज़मीन के अंदर जो छूट दी है। और एक सबसे बड़ी बात और अभी मैं उसके अंदर पढ़ रहा था कि मान लीजिए पुराने नियम के तहत भी ज़मीन पूरी नहीं है तो साथ लगती ज़मीन को अगर वो ख़रीद लेता है तो उसके तहत वो पुराने नियमों के तहत ही वो ज़मीन मानी जाएगी। और इसमें एक और छूट दे दी, अब तीन किलोमीटर तक का दायरा दे दिया। अगर वो तीन किलोमीटर तक के एरिया में भी ज़मीन खरीदता है तो नए नियमों के तहत, हालांकि नियम नए माने जाएंगे तो नए नियमों के तहत उसे मान्यता मिल जाएगी, लेकिन दूरी की जो सीमा थी अब वो तीन किलोमीटर डिसाइड कर दी और साथ लगते में ज़मीन खरीदता है तो पुराने नियम रहेंगे। तो ये भी एक बहुत बड़ी, मैं मानता हूँ कि federation of private school association की जो मांग थी और दूसरे भी प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशंस की जो मांग थी कि सरकार ने उसका बड़ा मान और सम्मान रखा है। बाकी की सारी बातें पूर्व में बलदेव जी ने बता ही दी।